जय हिंद दोस्तों, welcome to gs genius. दोस्तों, बीपीएससी संयुक्त प्रतियोगिता प्रारंभिक परीक्षा 2005 में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं सारे क्वेश्चन आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। बस वीडियो के अंत तक बने रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन है, भारत के आर्थिक सुधार के जनक किसे कहा जाता है? आंसर हो जाएगा option D, PV Narasimha Rao को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुशीलन समिति थी। आंसर होगा ऑप्शन डी, एक क्रांतिकारी संगठन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति संबंधित है। आंसर होगा ऑप्शन ए, वारेन हेस्टिंग्स से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, All India Trade Union Congress का प्रथम अध्यक्ष कौन था? आंसर होगा option D, Lala Lajpat Rai. Next question है, भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री था। आंसर होगा option B, Churchill. Next question है, महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? आंसर होगा ऑप्शन ए, कुंडग्राम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ? आंसर होगा ऑप्शन सी, कुशीनगर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध ने अपना पहला धर्मचक्र प्रवर्तन किस स्थान पर दिया था? आंसर होगा ऑप्शन बी, सारनाथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? आंसर होगा option C, Girivraja Rajgir. Next question है, नंद वंश के पश्चात मगध पर किस राजवंश ने शासन किया? आंसर होगा ऑप्शन ए, मौर्य वंश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था। आंसर होगा option C, Takshashila. Next question है, निम्नलिखित में से कौन से समूह की नदियां बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच सीमा रेखा बनाती है? आंसर होगा ऑप्शन सी, कर्मनाशा, गंडक और घाघरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? आंसर होगा ऑप्शन बी, 15 मार्च 1950 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्र आय समंकों का आकलन किसके द्वारा किया जाता है? आंसर होगा ऑप्शन डी, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारत की राष्ट्र आय का सबसे मुख्य स्रोत है। आंसर होगा ऑप्शन ए, सेवा क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक नियोजन विषय है। आंसर होगा ऑप्शन ए, संघ सूची में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूसरी पंचवर्षीय योजना की रूपरेखा किसने तैयार किया था? आंसर होगा option C, PC Mahalanobis. Next question है, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना की अवधि में की गई थी? आंसर होगा ऑप्शन सी, छठवीं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सा कांग्रेस अध्यक्ष था जिसने क्रिप्स मिशन व लॉर्ड वेवेल दोनों से वार्ताएं की? आंसर होगा option A Abul Kalam Azad. Next question है, सांप्रदायिक अवार्ड एवं पूना पैक्ट में क्रमशः दलित वर्ग के लिए कितनी सीटें दी गई? आंसर होगा ऑप्शन बी इकहत्तर और एक सौ सैंतालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ के मुंडा क्रांति का नेता कौन था? आंसर होगा option C Birsa Munda. Next question है, अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने की? आंसर होगा option A Swami Sahajanand. Next question है, 1855 ईस्वी में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया? आंसर होगा option C major Barrow. Next question है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति का नेता कुंवर सिंह का देहांत कब हुआ? आंसर होगा ऑप्शन ए 26 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के उस क्रांतिकारी का नाम बताइए जिसने सितंबर वर्ष 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक आर्मी की बैठक में भाग लिया। आंसर होगा option A Phanindranath Ghosh. Next question है, वर्ष 1947 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? आंसर होगा option A J B Kripalani. Next question है, बिहार में किस स्थान पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वर्ष 1922 का अधिवेशन हुआ? आंसर होगा option C Gaya. Next question है, सबसे छोटा दिन कब होता है? आंसर होगा ऑप्शन ए 23 दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य ग्रहण तब होता है जब? आंसर होगा ऑप्शन ए चंद्रमा बीच में हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वेत प्रकाश को नली में कैसे पैदा करते हैं? आंसर होगा ऑप्शन डी अणुओं को दोलित करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोने को घोला जा सकता है? आंसर होगा ऑप्शन सी सल्फ्यूरिक तथा नाइट्रिक एसिडों के मिश्रण में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अम्ल वर्षा होती है? आंसर होगा ऑप्शन ए कारखानों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महासागर में ऊंची जल तरंगें कैसे होती है? आंसर होगा ऑप्शन डी चंद्रमा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा? आंसर होगा ऑप्शन डी पानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देवबंद के उस विद्वान का नाम बताइए जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। आंसर होगा option D Chirag Ali. Next question है, शारदामणि कौन थी?
आंसर होगा ऑप्शन बी रामकृष्ण परमहंस की पत्नी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूसों से चलने वाली एनफील्ड राइफल कब शामिल की गई? आंसर होगा ऑप्शन सी जनवरी अठारह सौ सत्तावन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंबई में अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस की स्थापना कब हुई? आंसर होगा ऑप्शन ए 1920 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना किसने की? आंसर होगा option D Shishir Kumar Ghosh. Next question है, गांधी इरविन समझौते के हस्ताक्षरित होने में किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? आंसर होगा option C Tej Bahadur Sapru. Next question है, अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन हेतु प्रसिद्ध था? आंसर होगा option A Bihar. Next question है, निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? आंसर होगा option A Mahatma Gandhi. Next question है, निम्न अखबारों में से कौन सा मुख्यतः उदारवादियों की नीतियों का प्रचारक था? आंसर होगा option B Leader. Next question है, मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? आंसर होगा ऑप्शन डी लोहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस्पिरिन कहाँ से मिलती है? आंसर होगा ऑप्शन डी एसिड की रासायनिक अभिक्रिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीतल में कौन सी धातुएं हैं? आंसर होगा ऑप्शन डी तांबा और जस्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चूहे मारने का जहर किस रासायनिक पदार्थ से बनता है? आंसर होगा option B methyl isocyanate. Next question है, गेहूं की खेती के लिए कौन से उर्वरक का प्रयोग करेंगे? आंसर होगा option A nitrogen. Next question है, विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का प्रयोग होता है? आंसर होगा option A uranium. Next question है, लोलक की कालावधि। आंसर होगा ऑप्शन ए द्रव्यमान के ऊपर निर्भर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब विद्युतिक ऊर्जा गति में परिवर्तित होती है तब? आंसर होगा ऑप्शन ए कोई ऊष्मा की हानि नहीं होती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक्कर के किण्वन से क्या बनता है? आंसर होगा option A ethyl alcohol. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा एक राजकोषीय नीति का उदाहरण नहीं है? आंसर होगा ऑप्शन सी ब्याज दर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में जनसंख्या वृद्धि के इतिहास में कौन सा वर्ष महाविभाजन का वर्ष कहलाता है? आंसर होगा ऑप्शन डी 1921। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक कॉफ़ी उत्पन्न करने वाला राज्य कौन सा है? आंसर होगा option B Karnataka. Next question है, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में निम्नलिखित में से किस कारक का योगदान नहीं है? आंसर होगा ऑप्शन बी आक्रामक राष्ट्रवाद की भावना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राज्य संघ की सुरक्षा परिषद में निम्न में से कौन सा देश अस्थायी सदस्य नहीं है? आंसर होगा option A Japan. Next question है, निम्नलिखित में से किसको संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति दी गई है? आंसर होगा ऑप्शन डी सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालयों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रपति किसके द्वारा हटाया जा सकता है? आंसर होगा ऑप्शन बी संसद द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची में है? आंसर होगा ऑप्शन बी शिक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस समिति की सिफारिश पर भारत में पंचायती राज की स्थापना की गई उसका अध्यक्ष कौन था? आंसर होगा option C Balwant Rai Mehta. Next question है, लोकसभा में राज्यवार सीटों का आवंटन वर्ष 1971 की जनगणना पर आधारित है, यह निर्धारण किस वर्ष तक यथार्थ रहेगा? आंसर होगा ऑप्शन बी 2026 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम राजस्थान और डैश में प्रारंभ की गई थी। आंसर होगा option D Andhra Pradesh. Next question है, पंचायत के चुनाव कराने हेतु निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? आंसर होगा ऑप्शन बी राज्य सरकार द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है? आंसर होगा ऑप्शन ए अनुच्छेद 19। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम को लघु संविधान कहा गया था? आंसर होगा ऑप्शन ए बयालीसवां संवैधानिक संशोधन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रधानमंत्री मुख्य है? आंसर होगा ऑप्शन बी केंद्र सरकार का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुद्रा राक्षस नामक पुस्तक का लेखक कौन था? आंसर होगा option A Visakh Dutt. Next question है, हर्षचरित्र नामक पुस्तक किसने लिखी? आंसर होगा option B Banabhatta. Next question है, मेगास्थनीज की पुस्तक का नाम क्या है? आंसर होगा option D Indica. Next question है, कनिष्क के शासनकाल में बौद्ध सभा किस नगर में आयोजित की गई थी?
आंसर होगा option C Kashmir. Next question है, गुलाम वंश का प्रथम शासक कौन था? आंसर होगा option B Qutubuddin Aibak. Next question है, अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक कौन था? आंसर होगा option A Ramchandra Dev. Next question है, मुगल प्रशासन में मुहतसिब था। आंसर होगा ऑप्शन सी लोक आचरण अधिकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा राममोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई। आंसर होगा ऑप्शन सी 1828 ईस्वी में। इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन, सत्यार्थ प्रकाश की रचना की थी। आंसर होगा ऑप्शन डी स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा। बीपीएससी प्रीवियस ईयर्स का सारे क्वेश्चन देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching.